Hello friends, welcome back to asset builder YouTube channel. और आज का ये वीडियो बहुत ही ज़्यादा एक्साइटेड रहने वाला है, क्योंकि आज का ये जो वीडियो है उसमें मैं कवर करने वाला हूँ कि संदीप माहेश्वरी कौन सी बैंक के अंदर इन्वेस्ट कर रहे हैं। इनका दो दिन पहले ही एक वीडियो आया कि जिसमें उन्होंने बताया कि उन्होंने एक बैंक के अंदर इन्वेस्ट किया है जिसमें उन्होंने पूरी तरह से सब एनालिसिस कर लिया है। तो सबसे पहले तो हम देखेंगे कि इस वीडियो में कौन कौन से टॉपिक कवर किए थे और इस टॉपिक के बेस पे हम आइडिया लगाएंगे कि संदीप माहेश्वरी जी ने कौन सी बैंक के अंदर इन्वेस्ट किया है और उसके पीछे उनका माइंडसेट क्या रहा होगा और वो बैंक की कंडीशन कैसी है। और साथ में हम वो भी देखेंगे कि क्या हमें भी ब्लाइंडली उन्होंने इन्वेस्ट किया है तो हमें भी इन्वेस्ट कर देना चाहिए कि नहीं। तो पूरा साइकोलॉजी समझेंगे और किस तरह से stock मार्केट काम करता है, किस तरह से बैंकिंग सिस्टम काम करता है और किस तरह से आप एनालिसिस करके 10 साल 15 साल तक इन्वेस्ट कर सकते हैं, उसका भी हमें एक बेसिक आइडिया लगेगा। तो एंड तक मेरे साथ इस वीडियो में बने रहे। तो सबसे पहले हम देखते हैं कि संदीप माहेश्वरी ने जो बैंक के अंदर इन्वेस्ट किया है तो उनमें उन्होंने क्या क्या डिस्कशन किया था। तो उन्होंने सबसे पहले बताया कि उन्होंने पूरी मार्केट का स्टडी किया और मार्केट में जितनी भी कंपनी है उसमें उनके कुछ पैरामीटर्स है, जैसे कि पर्टिकुलर कंपनी का मैनेजमेंट अच्छा होना चाहिए, उसका प्रॉफिट ग्रोथ अच्छा होना चाहिए, नेक्स्ट 10-15 साल में कंपनी इतना ग्रो करनी चाहिए और इस चीज़ की डिमांड रहनी चाहिए। तो ये सारे अलग अलग पैरामीटर हो गए जो उन्होंने यहाँ पे स्टडी किए और इसी पैरामीटर के बेस पे उन्होंने एक कंपनी डिसाइड की और एक पर्टिकुलर प्राइस पे उन्होंने वहां पे एंट्री ली और एक कितनी प्राइस हो सकती है और कितनी एंट्री ली है उसका भी हम एक छोटा मोटा अंदाजा लगाएंगे। देखिए यहाँ पे मैं जो भी है वो एक प्रेडिक्शन के बेस पे कर रहा हूँ, मेरे पास कोई भी फुल प्रूफ नहीं है। उसके बाद उन्होंने कुछ हिंट दी थी और इसके बेस पे हमें पता लगता है कि संदीप माहेश्वरी जी ने इस पर्टिकुलर बैंक के अंदर इन्वेस्ट किया होगा। जिस, जिसमें सबसे पहला हिंट था कि ये जो बैंक है वो आने वाले 10 साल में 30% CAGR से ग्रो करेगी। दूसरा हिंट था कि उसकी जो करंट प्राइस है वो ऑलरेडी 50% वेंट अप हो गई है, 50% ऑलरेडी इसकी प्राइस ऊपर चली गई है। तीसरा हिंट था लास्ट फोर मंथ में उस बैंक का प्राइस जहां पे उन्होंने एंट्री ली वहां से 10-15% नीचे गया था और उसके बाद प्राइस ऊपर जाना चालू हुई है। ठीक है, तो ये भी हम देखेंगे। चौथा हिंट है कि जो डिपॉजिट ग्रोथ है वो बहुत ही ज़्यादा फास्ट है। यहाँ पे हमें ये भी देखना है कि कौन से बैंक में डिपॉजिट ग्रोथ सबसे ज़्यादा फास्ट है। और उन्होंने ये जो बेट लिया है वहाँ पे उन्होंने पब्लिक का बिहेवियर भी स्टडी किया है और वो पता लगाया है कि पब्लिक का जो बिहेवियर है और पुअर फाइनेंशियल बिहेवियर है वो एज it is रहेगा और इसीलिए इस कंपनी ग्रो कर सकती है। तो यहाँ पे उन्होंने एक एग्जांपल दिया था, लोगों की एक हैबिट होती है क्रेडिट कार्ड पे लोन लेने की और वहाँ पे online only minimum due pay करने की। तो ऐसे 10% लोग हो गए, बाकी 90% सही चलते। तो ये जो हाई इंटरेस्ट वाली लोन है वहाँ से कंपनी को बहुत ही ज़्यादा बेनिफिट होता है। तो ये सभी पैरामीटर के बेस पे हम आइडिया लगाएंगे कि कौन सी बैंक है। तो सबसे पहले हम स्क्रीनर पे चले जाते हैं और वहाँ पे पूरे बैंक का लिस्ट निकाल लेते हैं। तो यहाँ पर मेरे पास बैंकों का पूरा लिस्ट है।
जिसमें मैंने मार्केट कैप के हिसाब से सारी बैंक निकाल लिए, जिसमें एसबीआई भी है, एचडीएफसी है, आईसीआईसीआई है, बैंक ऑफ बड़ौदा है, कोटक बैंक है, तो इस तरह से काफ़ी सारी बैंक है। तो यहाँ पे जितनी मेरी समझ है उस हिसाब से मुझे ऐसा लग रहा है कि ये जो बड़ी बैंक है जिसमें S B I, H D F C, I C I C I, bank of Baroda, Kotak bank, तो इसका जो आने वाले सालों में CAGR जो कंपाउंडेड ग्रोथ रेट है वो कहीं ना कहीं 20% के आसपास रहने वाला है। तो यहाँ पे फॉर एग्जांपल मैं H D F C bank open कर लेता हूँ और यहाँ पे मैं एक बार H D F C bank, तो यहाँ पे मैंने एक इंडिकेटर लगा दिया चार्ट CAGR करके, तो मैं यहाँ पे इसको 2013 कर लेता हूँ। तो आप देख सकते हैं कि जो CAGR है वो 16.19% का रहा। एच डी एफ सी bank का जो ग्रोथ है वो 16.19% से रहा और आगे भी पॉसिबिलिटी है इसका ग्रोथ 16 से लेकर 20% तक होता रहेगा। तो ये जो बड़ी बैंक है उसका ग्रोथ कहीं ना कहीं 15 से 20% की रेंज में ही रहने वाला है। और यहाँ पे मेरे ध्यान में एक बैंक आई idfc first bank, तो कहीं ना कहीं ये जो बैंक है बहुत ही ज़्यादा एग्रेसिवली एक्सपांड कर रही है और इनका जो मैनेजमेंट है वो बहुत ही अच्छी तरह से इस कंपनी को मैनेज कर रहा है। 99% पॉसिबिलिटी है कि sandeep maheshwari जिस बैंक की बात कर रहे थे वो idfc first bank था। हम इसका डिटेल में एनालिसिस भी करते हैं कि क्यों ये बैंक हो सकता है और क्यों इसका जो ग्रोथ है वो 30% तक हो सकता है। तो सबसे पहले तो जितनी भी हिंट दी थी वो हिंट के बेस पे हम देख लेते हैं कि क्या ये कंपनी हो सकती है, जिसमें सबसे पहले हिंट थी कि बैंक का शेयर प्राइस 50% से ऑलरेडी बढ़ चुका है। तो अगर हम लास्ट 6 मंथ की बात करें तो अभी अगस्त चल रहा है, तो कहीं ना कहीं फेब्रुआरी मार्च के आसपास उन्होंने एंट्री ली होगी, ठीक है। तो यहाँ पे ये दिसंबर है, ये जनवरी है और ये फेब्रुआरी है, ठीक है। तो यहाँ पे फेब्रुआरी से मार्च के बीच में कहीं ना कहीं उन्होंने एंट्री ली होगी। तो यहाँ पे जो प्राइस था वो लगभग सिक्सटी रुपीज़ के आसपास था और अभी प्राइस चल रहा है नाइन्टी थ्री रुपीज़, ठीक है। मतलब यहाँ पे सीधा सीधा फिफ्टी परसेंट गेन है। तो यहाँ पे हम देख लेते हैं एक बार कि यहाँ पे उन्होंने ऑलरेडी फिफ्टी परसेंट का गेन कमा लिया है। अभी दूसरा हिंट था कि जब उन्होंने एंट्री ली उसके बाद ये share price ten to fifteen percent down भी गया था। तो हम मान लेते हैं कि यहाँ पे कहीं एंट्री ली होगी तो यहाँ से शेयर प्राइस डाउन भी गया था लगभग ट्वेल्व परसेंट जितना, ठीक है, twelve to thirteen, twelve to thirteen percent. उसके बाद तीसरा पैरामीटर था कि कंपनी की डिपॉजिट बहुत ही ज़्यादा फास्ट रेट से बढ़ रही है, तो वो भी हम आगे देखेंगे। यहाँ पे कुछ हमें अंदाजा लग जाता है कि idfc first bank ही था जिसमें उन्होंने इन्वेस्ट किया होगा, ठीक है। लेकिन क्या हमें यहाँ पे इन्वेस्ट करना चाहिए? तो एक बार हम इसके फाइनेंशियल देख लेते हैं। तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पे कंपनी का जो पी है हाल का वो 22.7 का है और R O C R O E ठीक ठाक अच्छा ही है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। बुक वैल्यू है 39 है, ठीक है। हम दूसरी बैंकों के साथ इसका कंपैरिजन करें तो यहाँ पे आप देखिए इसका जो पी वैल्यू है वो बहुत ही ज़्यादा हाई है कंपेयर टू अदर बैंक। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं जितनी भी बड़ी बैंक है उसके कंपेरिजन में इसका पी रेशियो ज़्यादा है। यहाँ पे आप देखिए एस बी आई का ओनली सेवन है, एच डी एफ सी bank का एटीन है, आईसीआईसीआई का 18 है, कोटक महिंद्रा बैंक का 21 है, थोड़ा सा हायर साइड है, और बाकी सारी बैंकों का कहीं ना कहीं 20 से नीचे ही है। तो यहाँ पे वन ऑफ द रीजन ये हो सकता है कि क्योंकि यहाँ पे ग्रोथ की पोटेंशियल ज़्यादा है तो इसीलिए यहाँ पे थोड़ा सा लोग यहाँ पे वैल्यूएशन ज़्यादा दे रहे हो। लेकिन जब हम कभी भी कोई भी कंपनी के अंदर इन्वेस्ट करते हैं तब जो प्राइस पॉइंट है वो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है, क्योंकि आप मान लीजिए कि हम इसी बैंक की बात करें और यहाँ पे आप इन्वेस्ट करते हैं तो अगर आपने सिक्सटी रुपीज़ की प्राइस पे इन्वेस्ट कर किया होता और 10 साल के अंदर इस कंपनी का शेयर प्राइस 600 हो जाता तो आपका जो टोटल रिटर्न है वो कहीं ना कहीं टेन टाइम हो जाता, ठीक है, मतलब आपका पोर्टफोलियो टेन टाइम ग्रो करता। लेकिन अगर मान लीजिए कि आप अभी हंड्रेड रुपीज़ की प्राइस पे यहाँ पे इन्वेस्ट कर रहे हैं, दस साल के अंदर इस कंपनी का शेयर प्राइस सिक्स हंड्रेड हो जाता है, तो कहीं ना कहीं आपका जो पोर्टफोलियो है ओनली सिक्स टाइम ही ग्रो करेगा, ठीक है। तो सिक्स टाइम भी बुरा नहीं है, लेकिन यहाँ पे अगर आप C A G R return calculate करेंगे तो कहीं ना कहीं इसके अंदर बहुत ही ज़्यादा डिफरेंस आ जाता है। और यहाँ पे जब आप twenty five to thirty percent का सी ए जी आर कमाने की बात करते हैं तो आपको प्राइस पॉइंट बहुत ही एक्यूरेटली चूज करना पड़ेगा कि इस प्राइस पॉइंट पे एक कंपनी की वैल्यूएशन बहुत ही ज़्यादा सही है। तो अगर हम आज से सिक्स मंथ पहले की बात करें तो यहाँ पे हम पी रेशियो निकाल लेते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि मार्च फरवरी में इसका जो पी रेशियो है सेवनटीन से लेके सिक्सटीन चल रहा था, ठीक है। तो बहुत ही ज़्यादा लोअर साइड था। अगर फाइव ईयर की भी बात करें ये बहुत ही ज़्यादा लोअर हमें दिख रहा है, ठीक है। और क्योंकि यहाँ पे बहुत ही ज़्यादा हिस्ट्री अवेलेबल नहीं है तो आपको लोअर साइड फोर्टीन फिफ्टीन जितना दिखेगा, लेकिन इस टाइम पे कंपनी की हालत बहुत ही ज़्यादा खराब थी और उसके कंपेरिजन में यहाँ पे इसकी कंडीशन बहुत ही ज़्यादा अच्छी है, ठीक है। सामने अगर हम इसका प्राइस टू बुक वैल्यू भी देखें, जनवरी फरवरी था तब इसका प्राइस टू बुक वैल्यू चल रहा था 1.6, ठीक है। अगर कोई भी बैंक वन से नीचे के पीबी पे मिलती है, जैसे यहाँ पे मिल रही थी जून 22 में, तो यहाँ पे बहुत ही ज़्यादा अंडर वैल्यूएशन था, लेकिन उस टाइम पे जिन्होंने investment किया होगा उसके पैसे लगभग तीन गुना ऑलरेडी बन गए हैं। तो यहाँ पे हम देख भी सकते हैं कि ये है जुलाई, जून जुलाई का टाइम। तो यहाँ पे थर्टी रुपीज़ पे अगर आपने इन्वेस्ट किया होता तो आपके पैसे ऑलरेडी थ्री टाइम बन चुके होते। तो यहाँ पे इसीलिए प्राइस पॉइंट बहुत ही इंपॉर्टेंट है। और अभी जो करंट प्राइस है वो वैल्यूएशन कहीं ना कहीं थोड़ी सी ओवर वैल्यूड है। अभी हम बात करते हैं कि कंपनी का यहाँ से ग्रोथ रेट थर्टी परसेंट के रेट से क्यों हो सकता है, ठीक है। तो यहाँ पे कुछ इंपॉर्टेंट पैरामीटर है, जैसे कि कंपनी की जो रिटेल डिपॉजिट है वो बहुत ही ज़्यादा बढ़ रही है, प्लस कासा रेशियो भी ग्रो हो रहा है। कंपनी यहाँ पे टोटली होलसेल सेगमेंट से रिटेल सेगमेंट में ट्रांसफर हो चुकी है और बहुत ही अच्छी तरह से डाइवर्सिफिकेशन किया है। तो सबसे पहले तो आई डी एफ सी फर्स्ट का कल्चर देख लेते हैं, तो और एक कल्चर या फिर ये हम फिलोसॉफी बोल सकते हैं। तो ये फिलोसॉफी डेवलप करने के पीछे एक व्यक्ति का हाथ है, वो है उनके M D and C E O V Vaidyanath. तो वी वैद्यनाथ जी का पकड़ जो है वो रिटेल सेगमेंट में बहुत ही अच्छी तरह से है और उनको पता है कि रिटेल सेगमेंट से ही अच्छा खासा business आ सकता है और उसके लिए उन्होंने कुछ पैरामीटर लगाए, जिसमें सबसे पहला है ethical banking, digital banking and social good. तो ये सारी चीज़ उन्होंने ऑलरेडी ये लास्ट थ्री फोर ईयर में इंप्लीमेंट कर दी है। दूसरा है don't underestimate the power of fifty percent CASA. CASA का मतलब है current account and saving account. तीसरा पॉइंट है डाइवर्सिफिकेशन। तो जनरली कुछ बैंक क्या करती है कि बहुत ही ज़्यादा जल्दी ग्रो करने के चक्कर में बहुत ही बड़ी लोन एक पर्टिकुलर ग्रुप को दे देती है। जैसे I L and F S का केस हो गया तो एक पूरी एक कंपनी डूब गई तो उसमें जिसका भी बड़ा अमाउंट था उस कंपनी की हालत बहुत ही ज़्यादा खराब हो गई। तो अभी यहाँ पे डाइवर्सिफिकेशन का मतलब ये है कि छोटे छोटे लोन बहुत सारे लोगों को दो, नहीं कि एक ही लोन, बहुत बड़ी लोन एक ही लोग को। फिर यहाँ पे लोन देने के कुछ पैरामीटर बनाए और उस पैरामीटर के बेस पे उनकी जो एप्लीकेशन है टोटल उसमें से फोर्टी सिक्सटी परसेंट एप्लीकेशन ही वो लोग पास करते हैं। इस चार्ट में बैंक का डिपॉजिट ग्रोथ दिखाया है। तो ये जो डिपॉजिट है वो टोटल डिपॉजिट है। ये डिपॉजिट में रिटेल डिपॉजिट भी है और होलसेल डिपॉजिट भी है। तो ये जो रेट है वो थर्टी सिक्स परसेंट का रेट है और कंपनी के पास हाल में one point forty eight thousand crore की डिपॉजिट है। अगर हम कासा डिपॉजिट की बात करें तो कासा डिपॉजिट भी बहुत ही अच्छी तरह से ग्रो ग्रो हुई है, जो 74 परसेंट के रेट से हुई है। 2019 में 7,800 करोड़ थी, वो अभी बढ़ के 71,900 करोड़ हो गई है। ठीक है, तो बहुत ही अच्छी तरह से कासा डिपॉजिट ग्रो हुई है। और कासा डिपॉजिट इंपॉर्टेंट इसीलिए है क्योंकि यहाँ पे current account and saving account में जो इंटरेस्ट रहता है वो zero percent and four percent रहता है। अगर हम ये जो कैपिटल है उसका कॉस्ट देखें तो ओनली 3.5 परसेंट समथिंग ही आएगा। ठीक है, और आगे बैंक जो लोन देती है उसका लोन का इंटरेस्ट 8 परसेंट से चालू होके 15 परसेंट तक होता है। ठीक है, तो यहाँ पे कंपनी का नेट इंटरेस्ट मार्जिन बढ़ जाएगा जिससे प्रॉफिट भी बढ़ता है। अभी इस स्लाइड में यहाँ पे कासा डिपॉजिट का रेशियो दिखा है। तो 2020 से पहले यहाँ पे कासा डिपॉजिट ओनली ओनली 10 परसेंट के आसपास ही थी, आप देख सकते हैं। और अभी ये जो कासा डिपॉजिट है वो ग्रो होके 50 परसेंट के आसपास ओवर कर रही है। तो इसका मतलब ये है कि यहाँ पे कासा डिपॉजिट बहुत ही ज़्यादा हाई है और बाकी का जो डिपॉजिट है, जो कॉर्पोरेट डिपॉजिट बोलते हैं, जिसमें बड़े बड़े कॉर्पोरेट हाउस ने अपनी डिपॉजिट करवाई होगी, तो वो ओनली 50 परसेंट रह गई है। ठीक है, तो यहाँ पे जो डिपेंडेंसी थी बड़े कॉर्पोरेट हाउस पे वो कहीं ना कहीं कम हो गई है। अभी ये स्लाइड जो है वो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि कंपनी का जो एक्चुअल में हालत था 2018 में, यहाँ पे 73 परसेंट डिपॉजिट होलसेल से आ रही थी और ओनली 27 परसेंट डिपॉजिट रिटेल वाले की थी। अभी यहाँ पे सिनारियो पूरा उल्टा हो गया है, ओनली 23 परसेंट जो डिपॉजिट है वो होलसेल की है और 77 परसेंट जो डिपॉजिट है वो रिटेल सेगमेंट की है। ठीक है, तो यहाँ पे कंपनी का जो स्ट्रक्चर है वो पूरा टर्न अराउंड हो गया है, जो कि वी वैद्यनाथ जी और वी वैद्यनाथ जी को यहाँ पे जो लाए गए थे उसका मेन रीजन वही था। वो अगर आएंगे तो उनका रिटेल सेगमेंट में बहुत ही अच्छा पकड़ है और कंपनी को कहीं ना कहीं होलसेल लेंडिंग से ट्रांसफॉर्म करके रिटेल लेंडिंग वाली कंपनी बना दे। अब यहाँ पे रिटेल पे लोग इतना ज़्यादा ध्यान क्यों देते हैं, क्योंकि रिटेल पब्लिक जो है उसकी डिफॉल्ट करने की पॉसिबिलिटी बहुत ही ज़्यादा कम रहती है। जो छोटे लोग हैं वो अगर दस पंद्रह लाख बीस लाख का लोन लेते भी है तो वो अगर डिफॉल्ट करते हैं तो उसकी पूरी हिस्ट्री खराब हो जाएगी और उसकी पर्सनल लाइबिलिटी बनती है। ठीक है, तो उसका डायरेक्टली इंपैक्ट आएगा उस पर्सन पे। अगर हम कॉर्पोरेट की बात करें तो कंपनी अगर कोई डिफॉल्ट करती है तो ज़्यादा से ज़्यादा वो बैंकरप्ट हो जाएगी, लेकिन उसके पीछे जो भी लोग है उसको कुछ होने वाला नहीं है और उसकी जो पर्सनल एसेट है वो भी सेल नहीं होगी, क्योंकि वहाँ पे कंपनी की लाइबिलिटी है। तो इस केस में कंपनी की डिफॉल्ट होने की प्रोबेबिलिटी ज़्यादा है। अभी इस स्लाइड में आप देख सकते हैं कि कंपनी का जो टोटल लोन बुक है उसमें बहुत ही बड़ा जंक है मॉर्गेज लोन का, कंज्यूमर लोन और रूरल लोन। तो इस तरह से ये तीन बड़े सेगमेंट है और बाकी सब छोटे सेगमेंट है, ठीक है। अब यहाँ पे sandeep maheshwari जी ने क्रेडिट कार्ड की बात की थी, तो यहाँ पे ओनली 2% इनका रेवेन्यू जनरेट होता है क्रेडिट कार्ड लोन से, लेकिन यहाँ पे प्रॉफिट मार्जिन बहुत ही ज़्यादा हाई रहता है। अगर हम प्रॉफिट का भी ऐसा ब्रेकअप देखेंगे तो वहाँ पे हमें ये वाला सेगमेंट थोड़ा सा बड़ा दिखेगा। अभी ये स्लाइड जो है बहुत ही इंटरेस्टिंग है। कंपनी यहाँ पे पहले 2018 के अंदर एक इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट को फाइनेंस करने वाली कंपनी थी जिसका नाम था आईडीएफसी, ठीक है। मर्जर के बाद ये आईडीएफसी बैंक बन गया है और उसके बाद आप देख सकते हैं कि कंटिन्यूसली जो इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट को ये लोग लेंडिंग करते थे तो ये वाले लोन उन्होंने लगभग खत्म कर दिए, ओनली 2.2% लोन ही बची है। बैंक इंफ्रास्ट्रक्चर लोन क्यों नहीं देना चाहते उसके पीछे का भी रीजन है। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि रिटेल सेगमेंट जो है वहाँ पे कंपनी का एनपीए है ओनली 0.52% है। कॉर्पोरेट में जो नॉन इंफ्रास्ट्रक्चर सेगमेंट है उन्होंने, उन्होंने उसमें भी लोन दिया है तो वहाँ पे उनका एनपीए बहुत ही कम है 0.03%, क्योंकि बहुत ही ज़्यादा सिलेक्टिव हो गई है। और उसके बाद अगर हम इंफ्रास्ट्रक्चर फाइनेंसिंग देखें तो वहाँ पे उनका एनपीए सबसे ज़्यादा हाईएस्ट है 13.83%। तो इसीलिए इस सेगमेंट को धीरे धीरे उन्होंने लगभग खत्म ही कर दिया है। और ऐसा एक फ्रेमवर्क बनाया है, जब भी आप लोन लेने जाएंगे तो बहुत ही ज़्यादा सोच समझ के आपका पूरा वैल्यूएशन करने के बाद ही ये लोग लोन देते हैं। और अभी इंडिया के अंदर ऐसी सिस्टम चल रही है कि आपका एक क्रेडिट हिस्ट्री बनता है और सिबिल स्कोर के हिसाब से आपको लोन मिलता है। आपका एक भी ईएमआई डिफॉल्ट हुआ है तो वो भी देखा जाता है और सिबिल में रिकॉर्ड हो जाता है। और कुछ बैंक ऐसी है कि अगर आपका एक भी केस ऐसा है तो भी आपको लोन नहीं देती। अगर लोन देती भी है तो एक छोटे अमाउंट की देती है और वहाँ पे इंटरेस्ट भी वो लोग ज़्यादा चार्ज करते हैं ताकि उसका जो पैसा है वो एक दो साल में कवर हो जाए। उसके बाद अगर आप डिफॉल्ट भी कर जाते हैं तो भी बैंक को इतना ज़्यादा फर्क नहीं पड़ेगा। तो अगर आप आईडीएफसी बैंक में लोन पास करवाने जाते हैं तो वहाँ पे आपकी लोन पास होने की प्रोबेबिलिटी थोड़ी सी कम है अगर आपका डॉक्यूमेंट जेन्युइन नहीं है तो। अगर हम एनपीए की भी बात करें तो हिस्टोरिकल डेटा के हिसाब से यहाँ पे कंपनी का जो एनपीए 1.61% के आसपास था, जो कोविड के टाइम पे थोड़ा सा बढ़ गया था 4% और 1.9%, क्योंकि कोविड में सिचुएशन ऐसी थी लोगों की इनकम कम हो गई थी, तो कहीं ना कहीं लोगों ने तीन से ज़्यादा ईएमआई बाउंस किए होंगे और उसके बाद वापस से भरना चालू किया होगा, तो धीरे धीरे ये जो एनपीए डाउन आना चालू होगी। और अभी कंडीशन ऐसी है कि ऑनलाइन ओनली 0.52% एनपीए है। तो कंपनी का जो यहाँ पे पोटेंशियल है बहुत ही ज़्यादा है। और दूसरी जो बैंक है बड़ी बड़ी HDFC bank, Kotak bank and Axis bank, उसके कंपेरिजन में ये बैंक इसीलिए आगे है क्योंकि ये लोग टेक्नोलॉजी का भी लेवरेज ले रहे हैं। और अगर आप इस कंपनी के कस्टमर है तो आपको पता चलेगा कि इसका जो ऑनलाइन एप्लीकेशन है और अकाउंट ओपनिंग है और ऑनलाइन जो भी फैसिलिटी है वो बहुत ही ज़्यादा बेटर है ये बड़ी बैंकों के कंपेरिजन में। तो कहीं ना कहीं आने वाले टाइम पे ये सारी चीज़ें इम्पेक्ट करेगी। और एक चीज़ है जो आने वाले तीन साल में बहुत ही ज़्यादा इम्पेक्ट करने वाली है वो है कंपनी का स्पॉन्सरशिप। तो आप यहाँ पे न्यूज़ में देख सकते हैं, यहाँ पे आप सिंपली टाइप करिए आईडीएफसी बैंक स्पॉन्सर, तो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि idfc first bank ने स्पॉन्सर किया है इंडियन क्रिकेट टीम को, ठीक है। वैसे इंडियन क्रिकेट टीम को स्पॉन्सर करना बहुत ही कॉस्टली अफेयर है और यहाँ पे कंपनी ने बहुत ही ज़्यादा पैसे दिए हैं तीन साल के, लगभग साढ़े तीन सौ करोड़ रुपए दिए हैं तीन साल के। तो ये बहुत ही ज़्यादा कॉस्टली अफेयर है, लेकिन मुझे ऐसा लग रहा है कि कहीं ना कहीं इसका जो इम्पैक्ट है बहुत ही ज़्यादा पॉजिटिव आएगा और idfc first bank में और ज़्यादा रिटेल पब्लिक की डिपॉजिट आ सकती है और बहुत ही ज़्यादा लोगों के अकाउंट यहाँ पे ओपन हो सकते हैं। तो ये था कंपनी का पूरा एनालिसिस। अभी सवाल ये आता है कि हमें क्या इसमें इन्वेस्ट करना चाहिए कि नहीं। तो मैं अगर मेरी बात बताऊँ तो मैं अभी इस प्राइस पॉइंट पे इन्वेस्ट नहीं करूंगा क्योंकि ऑलरेडी यहाँ से प्राइस बहुत ही ज़्यादा स्ट्रेस हो चुकी है और इस प्राइस पे अभी कंपनी की जो वैल्यूएशन है थोड़ी सी हायर साइड है। अगर मैं यहाँ पे लॉन्ग टर्म पर्सपेक्टिव से सोचता हूँ कि 10 साल के अंदर इस कंपनी का शेयर प्राइस 1000 होने की प्रोबेबिलिटी है लगभग 10 टाइम, तो, तो भी यहाँ पे थोड़ा सा वेट करना चाहिए या फिर एसआईपी के फॉर्म में यहाँ पे इन्वेस्ट करना चाहिए। अगर आप स्टैगर्ड मैनर में यहाँ पे इन्वेस्ट करते हैं तो यहाँ पे बेनिफिट ये है कि आपको बहुत ही ज़्यादा साइकोलॉजिकली प्रेशर नहीं आएगा कि मैंने ऑलरेडी यहाँ पे इन्वेस्ट कर दिया और ओवर द नाइट मुझे टेन परसेंट का लॉस दिख रहा है। हाल फिलहाल में मैं इसमें इन्वेस्ट करने वाला नहीं हूँ। जब भी इसमें कोई प्राइस एक्शन बनेगा तो मैं इसमें एंट्री लूंगा। तो ये वीडियो बनाने के पीछे का पर्पज यही था कि आप यहाँ पे कंपनी का एनालिसिस किस तरह से करना है और किस तरह से उसमें एंट्री लेनी है वो आप सीख के समझ के और share market किस तरह से काम कर रहा है वो पूरा चीज समझ के ही आप एंट्री लीजिए और उसके बाद ही investment करिए। आशा करता हूँ कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करिए एंड चैनल को सब्सक्राइब करिए।